तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल XM CrackPoiNT में। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा एक वैकेंसी का न्यूज़ लेके मैं आया हूं दोस्तों। BECIL की तरफ से दोस्तों वैकेंसी आ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर और BECIL मतलब हो गया broadcast engineering consultants India limited. ये एक मिनी रत्ना कंपनी है दोस्तों। ये यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है, आपको अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों वैकेंसी के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले मैं एक चीज़ कंफर्म कर देता हूँ कि दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के लिए है, ये परमानेंट जॉब नहीं है। कितना दिन के लिए, कितना दिन के लिए कॉन्ट्रैक्ट रहेगा ये क्लियर करके बताया नहीं है। लेकिन दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट मतलब ये नहीं है कि आपका जो है वहाँ पर रिस्पेक्ट कम हो जाएगा या तो फिर और भी जितना सारा चीज़ होता है, जितना सारा लोग सोचता है। दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का ज़्यादा से ज़्यादातर अभी अभी वैकेंसी आ रहा है इंडिया में। तो अभी जैसे कोविड नाइन्टीन के लिए जॉब्स का क्राइसिस चालू हो गया है तो दोस्तों आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के लिए ले रहा है but likely to be permanent. दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि application are invited for the recruitment of following man power purely on contract basis for deployment in the regional office of cement corporation of India limited. Cement corporation of India limited की तरफ से जो है दोस्तों यहाँ पर रीजनल ऑफिस में डिप्लॉयमेंट किया जाएगा। तो दोस्तों प्लेस ऑफ पोस्टिंग के बारे में हम लोग बात करेंगे, सारा चीज़ को लेकर के बात करेंगे दोस्तों। इस वीडियो आप अंत तक देख लीजिए, सारा डाउट आपका जो है क्लियर हो जाएगा। दोस्तों प्लेस ऑफ पोस्टिंग अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर तीन प्लेस में दोस्तों देख सकते हैं टोटल वैकेंसी जो है तेरह है। और प्लेस का अगर हम लोग बात करेंगे हैदराबाद, रायचूर और गुलबर्गा, ठीक है, ये तीन, तीन प्लेस यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। आपका पोस्टिंग जो है तीनों में से किसी एक में होगा। तंदूर सीमेंट फैक्ट्री यहाँ पर दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट जो है विकाराबाद तेलंगाना, ठीक है। पोस्ट का अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, electrician, motor mechanic, fitter and welder, दोस्तों ये चार जो पोस्ट है ये ITI लोगों के लिए है और डीईओ दोस्तों ये जो है डिप्लोमा लोगों के लिए है। तो दोस्तों ये जो ITI लोगों के लिए जो चार पोस्ट यहाँ पर दिया गया है, electrician, motor mechanic, fitter and welder, चारों semi skilled, semi skill category में आता है। और चारों के लिए दोस्तों रिम्यूनरेशन पर मंथ स्टाइपेंड आपको जो है दस हज़ार नौ सौ बहत्तर रुपया मिलेगा, ठीक है। और दोस्तों डीईओ जो है ये हाईली स्किल्ड में आता है, हाईली स्किल्ड कैटेगरी में आता है दोस्तों। इसमें आपका जो है सैलरी छः हज़ार सात सौ मतलब छः हज़ार आठ सौ के आसपास दोस्तों आपको मिलेगा। कोई भी टी ए डी ए नहीं मिलेगा, कोई भी अलाउंसेस आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि चार पोस्ट है, मोटर मैकेनिक के लिए दोस्तों एक पोस्ट है, फिटर के लिए चार पोस्ट है और वेल्डर सेमी स्किल्ड के लिए दोस्तों एक पोस्ट है, देख सकते हैं यहाँ पर। और डीईओ के लिए दोस्तों यहाँ पर तीन पोस्ट है। अगर हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन का दोस्तों, तो इलेक्ट्रीशियन के लिए आपको ITI होना चाहिए इलेक्ट्रिकल में, और मोटर मैकेनिक के लिए दोस्तों ITI होना चाहिए, motor driving cum mechanic engineering में। फिटर के लिए आपको ITI होना चाहिए फिटर में, वेल्डर के लिए वेल्डर में होना चाहिए ITI. और डीईओ के दोस्तों डिप्लोमा या तो फिर डिग्री होना चाहिए, किसमें होना चाहिए दोस्तों? Civil engineering with two years experience in similar capacity preferred. Similar capacity मतलब अभी जैसे cement corporation of India limited की तरफ से वैकेंसी आया है तो आपका जो है सिमिलर किसी चीज़ का ऊपर दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है दोस्तों। ये हो गया डीईओ, डीईओ के लिए दोस्तों, जो कि हाईली स्किल्ड है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि और एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है, जैसे मैंने आपको बताया कि no T and D A will be paid for attending the interaction on joining the duty on selection. आपको पैसे पॉकेट से पैसा खर्चा करके आपको जाना पड़ेगा, कोई भी ट्रैवल अलाउंसेस या तो फिर वहाँ पर रहने के लिए कोई भी अलाउंसेस कंपनी की तरफ से दोस्तों नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर जो है लोकल लोगों के लिए दोस्तों प्रेफरेंस मिलेगा, लोकल लोगों के लिए जो वहाँ का लोकल लोग है लोगों के लिए प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन नहीं है, ये ऑफलाइन है। और दोस्तों यहाँ पर जो है W W W dot BECIL dot com में जा करके आपको जो है फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा और फॉर्म डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको कुरियर करना पड़ेगा या तो फिर स्पीड पोस्ट में भेजना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि टाइटल क्या लिखना पड़ेगा, application for the post for. उसके बाद दोस्तों आप अगर आई फिटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, वेल्डर के लिए अप्लाई कर रहे हैं या तो फिर अगर आप डीईओ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको वो चीज़ लिखना पड़ेगा किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर, कर रहे हैं आप। और दोस्तों यहाँ पर कुरियर करना पड़ेगा, ठीक है। और जो है वहाँ पर कंपनी का बाहर में ड्रॉप बॉक्स लगा हुआ है, लोकल लोगों के लिए है, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कहाँ पर कुरियर करूँ आप कीजिएगा, यहाँ पर देखिए एड्रेस क्लियर करके लिखा गया है, BECIL कॉर्पोरेट ऑफिस, ठीक है, BECIL Bhavan C fifty six A seventeen sector sixty two Noida. तो दोस्तों अगर आपका कुछ अधिक जानकारी चाहिए जो आपको मिल नहीं रहा है तो यहाँ पर फ़ोन नंबर भी दिया गया है, वहाँ पर आप जो है फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं। और दोस्तों साथ साथ एप्लीकेशन फॉर्म का साथ साथ आपको जो है कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लिखा गया है जो कि आपको भेजना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि photocopies of educational qualification and work experience details. दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बोले तो आपका जितना सारा सर्टिफिकेट है टेंथ ट्वेल्व या तो फिर ITI diploma जो भी है डिग्री, सारा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल्स आपको जो है फोटोकॉपीज भेजना पड़ेगा दोस्तों। और यहाँ पे टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भेजना पड़ेगा, साथ साथ में दोस्तों पैन कार्ड और आधार कार्ड का जेरोक्स भी भेजना पड़ेगा दोस्तों। कहाँ पे भेजना पड़ेगा, यहाँ पर जो एड्रेस मैंने आपको अभी बताया। तो दोस्तों रजिस्ट्रेशन फ़ी जो है मैं अभी बताऊंगा कितना है, वो जो है आपको दोस्तों डिमांड ड्राफ्ट से ही पे करना पड़ेगा, ठीक है। और in favour of broadcast engineering consultant India limited payable at New Delhi, ठीक है। ये आपको जो है ड्राफ्ट में भरना पड़ता है, इसका फेवर में ही भरना पड़ेगा। जनरल कैंडिडेट के लिए दोस्तों पाँच सौ रुपये लगेगा और एस जनरल और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपया लगेगा। S C S T and P H मतलब फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट के लिए दोस्तों ढाई सौ रुपया रखा गया है। लास्ट डेट जो है दस अगस्त है। तो दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो दस अगस्त से पहले ही आप अप्लाई कर दो। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप अगर अप्लाई करना चाहते हो तो इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जा करके आप अधिक जानकारी ले लो, ठीक है। तो दोस्तों फिलहाल वीडियो इतना था कि फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। I hope video आपको अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए, कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसा ही exam related, job related news, private and government both पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, उसमें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा मेरा हर वीडियो का और आप जो है अपडेट होते रहोगे। तो thank you friends, thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।